नमस्कार बहुत स्वागत है आपका शुरुआत करेंगे बुलेटिन की छतरपूर में भीशड सड़क हादसा हुआ है हाईवे पर ट्रक से आटो टकरा गया और इस हादसे में साथ लोगों की दर्दिनाग मौत हुई है और छे लोग अस्पताल में भरती कराए गया है वहीं उत्तर प्रदेश के सभी मौत तक बताया जा रहे है जासी खजुराहो हाईवे पर यहादसा हुआ ओवरलोड था आटो और इसी के चलते हादसा होना बताया जा रहा है साथ लोगों की दुखद मौत हो गई है तो यह बड़ी खबर इस वक्त आपको बता रहे है तेरह लोग आटो में सवार थे और इसमें से चे को अस्पताल में भरती कराया गया है तो चहतरपूर से यह बड़ी खबर जहाँ पर हाईवे पर ट्रक से आटो टकरा गया साथ लोगों की इसमें दुखद मौत हो गई है वहीं छे लोग अस्पताल में भरती कराये गए है वे भी खायल बताये जा रहे हैं सभी डॉक्टर्स की निगरानी में है सभी मृतक उत्तर प्रदेश के रहने वाले बताये जा रहे हैं जहासी खजुरहो रोड पर यहादसा हुआ है ट्रक से जहां पर तेशर अप्तार आटो टकराया और इस आदसे में सत लोगो की मौट हो हूई है अ इसकी बार इनिकल कर भी सामने आया कि आटो में शमतास से ज्यादा लोग सवार थे साथ लोगों की मौत हुई है छे अस्पताल में भरती है जिनका उपचार किया जा रहा है तेरा लोग एक आटो में सवार थे आप सोचिए और आटो ट्रक्ट से टकरा गया और साथ लोगों की इस हादसे में मौत हुगई हलाकि पुलिस प्रिशासन की टीम भी मौके पर पहुंची मामला दर्च कर लिया गया है तो बहुति समय गटना हुई है जसमें जहांसी खजराव हाईवे पर एक आटो टेक्सी उसकी इसका इंडिक्स करके साथ हुआ है और उसमें जो भी अलोक्तिया भी तक साथ लोगों किसमें बैठ भी है और बाकि लोगों गायल है और उनका इलाज किया गटना हुई थी कितने लोग थे उसमें टेक्सी में बच्चे वेगरा भी साथ में देगा आपके परिवार के कितने लोग थे हुआ हुआ है किया घटना हुई है कितनी लोग असपार हुए सब्सक्राइब कर नासी तरब से खज्राओ कर दाने वाले एक इसकिता असबार हुए सब्सक्राइब कर दो ने कुछ का जा हुए गाता हुए सब्सक्राइब तक प्रेंग के मार्थ हम से हां चकरकुराय होंगी और आटों से बागिश्वार थाम जा रहे थे